जय हिंद दोस्तों, फाइनली बरसों के इंतजार के बाद में स्विगी का IPO आ गया है। स्विगी के नाम से आप बहुत अच्छे से वाकिफ होंगे, कभी ना कभी आपने स्विगी किया होगा, कभी ना कभी आपने डाइन आउट किया होगा, कभी ना कभी आपने इंस्टामार्ट से कुछ मंगाया होगा, कभी ना कभी आपने जीनी को बोला होगा कि जीनी घर पे मेरा ये सामान छूट गया है, प्लीज़ लेके आओ ना, ठीक है। तो अच्छा खासा इसका व्यापार हमें देखने के लिए मिल रहा है। मतलब ये जो इसका कारोबार है बहुत सही कारोबार है, सही दिशा में यह जो है काम कर रही कंपनी, फ्यूचरिस्टिक बिजनेस इसका है, अच्छा मॉडल है। और इसके कंपैरिजन में अगर आप देखो तो सिर्फ और सिर्फ फिलहाल बड़ी कंपनी का नाम अगर हम यहाँ पे आता है तो वो सिर्फ और सिर्फ जोमेटो है। तो आप थोड़ा सा ज़रूर बताना कि आपने स्विगी से कभी फूड मंगाया, मंगाए तो क्या मंगाया, या कभी डाइन आउट किया है। देखिए मैंने तो डाइन आउट किया है, ठीक है, और अच्छा खासा मैंने यहाँ पे डिस्काउंट भी लिया, कभी टेन परसेंट कभी थर्टी परसेंट, तो मुझे तो मतलब ये बहुत अच्छा लगा। अब देखिए आपको इस IPO के बारे में काफ़ी कुछ यहाँ पे जानने के लिए मिलेगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, IPO एक स्कैम भी है, इसके बारे में भी आपको इस वीडियो के थ्रू अच्छी जानकारी मिलेगी, जिससे आप अपना फाइनल डिसीजन ले पाओगे कि आपको इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। साथ ही आपकी समझ भी यहाँ पे थोड़ी विकसित होगी। देखिए दोस्तों, अगर हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कंपनी एंड IPO डिटेल्स के बारे में, कंपनी के फाइनेंशियल्स क्या है, प्रॉफिट मेकिंग है या लॉस मेकिंग है, साथ ही इसके पीयर में कौन-कौन सी कंपनियां हैं, वैल्यूएशन के हिसाब से ये कंपनी कैसी है, इसके पॉजिटिव नेगेटिव्स क्या है, साथ में क्या इसका फ्यूचर स्कोप है, अपॉर्चुनिटीज है इसके पास में, साथ ही latest gmp हम जानेंगे, अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए वो भी हम यहाँ पे जानेंगे। तो वीडियो को एंड तक ध्यान से देखना, काफ़ी कुछ आपको यहाँ पे जानने के लिए मिलेगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें तो स्विगी वेल नोन कंपनी है, 2014 में ये फाउंडेड हुई थी। और मैंने कहा जैसा कि आपने कभी ना कभी समोसा, पराठा, कचौरी, केक, पोहा कुछ ना कुछ यहाँ पे हो सकता है आपने मंगाया हो, अगर मंगाया तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट करना। अब अगर हम यहाँ पे देखें तो देखिए दो लाख रेस्टोरेंट जो है 600 प्लस सिटीज़ में यहाँ पे रजिस्टर्ड है, जिनसे आप फटाफट से कोई भी खाने पीने का जो आइटम है यहाँ पे मंगा सकते हो। साथ ही अगर हम स्विगी इंस्टामार्ट की अगर हम बात करें तो देखिए क्विक कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे आपको फटाफट से 10 मिनट के अंदर जो है यहाँ पे ग्रोसरी का सामान यहाँ पे मिल जाएगा। तो बढ़िया बिजनेस है, फ्यूचरिस्टिक बिजनेस है, इसकी सबसे अच्छी बात यही है। आगे हम जानेंगे IPO की डिटेल्स के बारे में। तो दोस्तों जो IPO है यहाँ पे, वो IPO यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा 6 तारीख को। कौन सी डेट को IPO स्टार्ट हो जाएगा? 6 नवंबर 2024। लास्ट डेट क्या है? 8 नवंबर 2024। इसका अगर प्राइस की हम बात करें तो तीन सौ इकहत्तर से तीन सौ नब्बे पर शेयर इसका प्राइस रहेगा। बीएसई एनएसई दोनों के ऊपर इसकी लिस्टिंग होने वाली है। रिटेल कोटा यहाँ पे थोड़ा कम दिया गया है, not more than ten percent of the net issue. और अगर हम बात करें यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑफर फॉर सेल भी है और फ्रेश इशू भी है। टोटल IPO का साइज बहुत बढ़िया साइज है, जैसा कि एक्सपेक्टेड था, ग्यारह हज़ार तीन सौ सत्ताईस पॉइंट तैंतालीस करोड़ का। और साथ ही अगर हम बात करें ऑफर फॉर सेल, इसमें छः हज़ार आठ सौ अट्ठाईस पॉइंट तैंतालीस करोड़ जो है ऑफर फॉर सेल रहेंगे। मतलब अभी जो कंपनी के प्रमोटर्स है वो यहाँ पे बेच के यहाँ पे निकल लेंगे और साथ ही चार हज़ार चार सौ निन्यानवे करोड़ का जो है फ्रेश इशू है। फेस वैल्यू की अगर बात की जाए तो एक रुपये यहाँ पे फेस वैल्यू रखा गया है और जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको पच्चीस रुपये पर शेयर का यहाँ पे डिस्काउंट दिया गया है। और साथ ही अगर हम यहाँ बात करें प्रमोटर होल्डिंग की तो फिलहाल तिरसठ पॉइंट छप्पन परसेंट है, जो कि IPO के आने के बाद में और भी कम हो जाएगी। वहीं अगर हम साथ में बात करें यहाँ पे कि आप कितने लोट लगा सकते हो, तो आप अगर रिटेल कैटेगरी से लगा सक लगा रहे हो तो एक लोट आप लगा सकते हो मिनिमम चौदह हज़ार आठ सौ बीस रुपये का, जिसमें आपको अड़तीस शेयर्स अलॉट होते होंगे। वहीं अगर हम एच एन आई कैटेगरी की बात करें तो स्मॉल एच एन आई में दो लाख से ज़्यादा और दस लाख से कम रुपए की राशि लगाई जाती है, जिसमें आप चौदह लोट लगा सकते हो। वहीं बिग एच एन आई में दस लाख रुपए से ज़्यादा की जो है राशि लगाई जाती है, उसमें आप अड़सठ लोट यहाँ पे लगा सकते हो। तो सिंपल बात, ठीक है। तो क्या आपने कभी स्विगी किया, कभी आपने काजू कतली यहाँ से मंगाई, ठीक है, तो थोड़ा सा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर हम बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स की, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यही होती है कि कंपनी के फाइनेंशियल्स क्या है। अब देखिए ये थोड़ा सा मेरे को यहाँ पे फाइनेंशियल्स इसके बहुत ही घटिया लग रहे हैं। मैं घटिया क्यों बोल रहा हूँ, आप यहाँ पे ध्यान से समझना। 2022 से लेकर 2024 की बात की जाए तो असेट्स में क्या है, यहाँ पे कमी हुई है, चौदह हज़ार से दस हज़ार के ऊपर आ गए, नेगेटिव पॉइंट। रेवेन्यू की अगर बात करें तो रेवेन्यू यहाँ पे कंपनी का बढ़ा है, ये प्लस पॉइंट। अगर हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की अगर बात करें तो देखिए कंपनी भाई साहब लॉस मेकिंग है, जब से आई है कंपनी लॉस ही है। भले ही यहाँ पे जो है अपना देखिए यहाँ पे बाईस से तेईस में इन्होंने बढ़ा दिया अपना लॉस, यहाँ पे थोड़ा इन्होंने कम किया है। तो कम करना तो देखिए बहुत सही बात है, लेकिन प्रॉफिट मेकिंग तो नहीं है ना। तो सबसे नेगेटिव पॉइंट ये देखिए बढ़िया है यहाँ पे, जो आपको यहाँ पे समझना है। अब क्या है, जनरली कंपनी के जो प्रमोटर्स है, कंपनी के मालिक है, उन्होंने दस साल बढ़िया आराम से कंपनी चला ली, ठीक है, किसमें, लॉस में। लॉस में आप कंपनी चला रहे हो पिछले दस साल से, फिर अपना IPO लेके आ रहे हो। आप IPO लेके ठीक है अपनी प्रमोटर होल्डिंग जो है वो कम कर लोगे और पब्लिक को आप यहाँ पे ये देके चले जाओगे कि भाई साहब आप संभालो, अब आपकी कंपनी है। तो पब्लिक कहाँ से पैसा कमा पाएगी। हाँ, फ्यूचर के हिसाब से देखिए बिजनेस बहुत बढ़िया है, बिजनेस मॉडल में यहाँ पे कोई कमी नहीं है, इसका बिजनेस बहुत बढ़िया है। लेकिन अगर अभी के हिसाब से फाइनेंशियल्स के हिसाब से अगर हम देखें तो कंपनी में टोटली नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव्स हैं अपने पास में। अगर रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात की जाए तो वो भी देखिए यहाँ पे नेगेटिव में है। टोटल बोरोइंग की बात की जाए, चलो ये तो ज़्यादा नहीं, दो सौ छप्पन करोड़ ही है, लेकिन अपने पास में ये भी तो नहीं है ना, तो कंपनी के ऊपर अच्छा खासा डेटा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि इसके पीयर कंपेरिजन में, तो इसके पीयर कंपेरिजन में आता है जोमाटो। दो ही बड़ी बड़ी कंपनी है, बाकी तो देखिए छोटी मोटी कंपनी है, उनको ये सब खा जाती है, ठीक है, इतना कोई वो नहीं है। आपने जनरली स्विगी किया होगा, जनरली जोमाटो किया होगा, क्लियर। अगर हम यहाँ पे बात करें इसका जो पीई है, पीई देखिए इसका तो स्विगी का तो नेगेटिव में निकल के आएगा, तो यहाँ पे कंपैरिजन कोई बनता ही नहीं है, क्लियर, ओके। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे इस IPO की स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है, अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, तो अगर हम यहाँ पे इसके स्ट्रेंथ की बात की जाए तो देखिए स्ट्रेंथ तो यहाँ पे अच्छी खासी है, क्योंकि ग्रोइंग बिजनेस है ये।
ये बढ़ता ही रहेगा, क्योंकि हर किसी को लगता है कि नहीं घर बैठे बैठे ही मंगा लेते हैं, बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो बिज़नेस तो देखिए बहुत बढ़िया है और बढ़िया ये मतलब जो भी रेस्टोरेंट्स वगैरह है सबसे बढ़िया इनका लिंक रहता है, तो बिज़नेस तो इनका प्लस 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 ही होने वाला है। लेकिन बात आती है प्रॉफिट की, है ना। अब प्रॉफिट कहाँ से देगी भाई कंपनी, जब से आई है तब से क्या है, नेगेटिव ही है। जनरली क्या होता है, लोग आते हैं, बड़े बड़े पैसे वाले लोग आते हैं, ठीक है, कंपनी को बढ़िया से बनाते हैं, अच्छा खासा नाम देते हैं, कंपनी को बढ़िया से बना लेते हैं। आपके पास में वो भी पेटीएम का भी एग्जाम्पल आपके पास में, पेटीएम कब से चल रहा था, लेकिन जैसे ही उसका IPO आया सब जानता था पेटीएम पेटीएम, लेकिन जैसे IPO आया भाई साहब नेगेटिव। बस वहीं जब 10 साल से नेगेटिव में चला रहे हैं कंपनी को जानता सभी है, देखिए स्विगी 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 किया गया, स्विगी किया गया, सब जानता है, लेकिन बात क्या है, स्विगी नाम से ही क्या होगा, बिजनेस भी अच्छा है लेकिन प्रॉफिट तो नहीं है ना। तो जब प्रॉफिट नहीं है तो फिर भाई इसमें कैसे अप्लाई करें, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट समझने की बहुत बढ़िया बात है। अब जैसे अगर देखिए ग्रे मार्केट की बात की तो ग्रे मार्केट में कुछ अच्छी खासी डिमांड नहीं है यहाँ पे, सिर्फ बताया जा रहा है कि पाँच पॉइंट चौंसठ परसेंट। देखिए ये सिर्फ एक अनुमान होता है ग्रे मार्केट में कि आपको इतना लिस्टिंग गेन यहाँ पे मिल सकता है। बाकी देखिए फ्यूचर के हिसाब से कंपनी बढ़िया है, हाई रेटिंग जो पाँच में से यहाँ पे सिर्फ दो दिया गया है। और जैसे ही IPO अलॉटमेंट अगर आप अप्लाई करते हो तो ये लिंक इन टाइम के ऊपर इसका जो है अलॉटमेंट यहाँ पे आप देख सकते हो। तो देखिए मुझे पर्सनली यहाँ पे बिल्कुल भी मतलब अच्छा कुछ लग नहीं रहा, तो मैं पर्सनली यहाँ पे इस IPO के लिए अप्लाई नहीं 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 करूँगा। और मेरी ओर से कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जो भी बातें मैंने आपको बताई है यहाँ पे उनके आधार के ऊपर या आपको जो भी लगे, ठीक है, आपका क्या डिसीजन यहाँ पे रहेगा, आप अपना जो डिसीजन है अपनी नॉलेज अपनी समझ के हिसाब से लेना। हो सकता है मैंने जो आपको इन्फॉर्मेशन दी है उससे आपको थोड़ा सा आइडिया लगे, वट जो भी है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, अदरवाइज मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे कोई भी रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं है। आपका क्या विचार है इस IPO के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ ही दोस्तों अगर हम बात करें बाकी के तीन IPO, टोटल तीन IPO अभी अपने पास में, स्विगी, एकमे और सेजिलिटी, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों की ही जो gmp है वो आप देख सकते हो, कुछ अच्छा खासा यहाँ पे gmp ने कमाल नहीं बताया। देखिए ये मैंने पहले भी बता रहा हूँ, ये सिर्फ एक अनुमान होता है, इसके ऊपर नीचे लिस्टिंग होती रहती है, लेकिन यहाँ से आपको हल्का फुल्का आइडिया मिल जाता है कि IPO की डिमांड क्या चल रही है। बाकी अगर आप चेक करना चाहो तो सेजिलिटी के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, आपको अभी ऊपर आई बटन में इसका लिंक मिल जाएगा और साथ ही स्विगी का आप ये डिटेल्स देख रहे हो, बाकी अपकमिंग वीडियो आपको इसके ऊपर मिल जाएगा। अगर आप चैनल के ऊपर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको अपकमिंग वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो प्लीज़ दोस्तों आप ज़रूर कमेंट करके बताना कि आप इस IPO के लिए अप्लाई करने वाले हो नहीं करने वाले हो, करने वाले हो तो क्या लिस्टिंग गेन के लिए करोगे, शॉर्ट टर्म के लिए करोगे, लॉन्ग टर्म गेन के लिए करोगे, प्लीज़ कमेंट जरूर करना। Have a good day.